GTA Online में अगर आपको बाइक्स खरीदनी है और आप बाइक चलाने के फैन हो और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप कौन सी बाइक्स अपने कलेक्शन में ऐड करें, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को एंड तक देखना। इस वीडियो में आपको पांच ऐसी बाइक्स बताऊंगा जो कि फास्टेस्ट है GTA Online में और आपको जरूर लेनी चाहिए। So let's roll out the intro and begin this video. Start करते हैं हम फिफ्थ नंबर से, और फिफ्थ नंबर पे मैंने रखी है हाकुचाओ ड्रैग को। अब ये गाड़ी जो है काफी हैवी है और अगर आप इससे स्टंट करने जाओगे ना तो आपके stunt, most of the stunt जो है वो फेल हो जाएंगे, क्योंकि यार ये गाड़ी ज़्यादा फास्ट नहीं भागती है। 127 माइल्स पर आवर की स्पीड से ये भागेगी और आ, कुछ ऐसे ही आसपास ही इसकी स्पीड है और ये काफ़ी हैवी बाइक है। बात करते हैं अब हम इसकी बाइंग की, तो ये आपको मिलने वाली है लेजेंडरी मोटर स्पोर्ट्स पे, और लेजेंडरी मोटर स्पोर्ट्स पे आपको ये 976,000 डॉलर्स यानी कि करीब करीब एक मिलियन डॉलर्स की मिलेगी लेजेंडरी मोटर स्पोर्ट्स पे। अब ये बाइक को मैंने फिफ्थ नंबर पे इसीलिए रखा है क्योंकि यार ये बाइक जो है वो स्टंट में बहुत बार यार फेल कर देती है because of the extra heaviness in this bike. ऐसे फील होता है जब आप ये इस बाइक को चलाओगे तो एक्स्ट्रा हैवी फील होगी आपको ये बाइक। तो ये फिफ्थ नंबर पे मैंने इस बाइक को रखा है, हाकुचाओ ड्रैग को। बात करते हैं फोर्थ नंबर की बाइक पे। अब फोर्थ नंबर पे मैंने रखा है bati 801 को। अब इसके दो वेरिएंट्स आपको मिलने वाले हैं, एक मिलेगा आप bati 801 जो कि $15,000 का आता है बस, और दूसरा है bati 801 डबल आर यानी कि आर आर. तो ये दोनों स्पीड में तो एक ही है, बस इनमें डिफरेंस ये है कि शायद से थोड़ा सा कलर वलर चेंज है उसका, वो थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है, लेकिन मुझे स्पीड जो है ये दोनों बाइक्स जो है वो सेम रखी, तो मैंने इन दोनों वेरिएंट्स को फोर्थ नंबर पे ही रखा है। बस यार उसमें कुछ लिवरीज एक्स्ट्रा मिली ऐसे मुझे फील होता है। तो ये जो bati 801 है ये बिगिनर्स के लिए यार मैं कहूंगा कि यार सबसे बेस्ट बाइक है। अगर आपको मैप में क्विकली एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाना है और आपका बजट कम है तो 15,000 की ये बाइक ना आपको काफ़ी हेल्प करेगी, खास करके बिगिनिंग में। और ये मुझे अगर आप इसको अपग्रेड कर दो ना, मुझे तो ये हाकुचाओ ड्रैग से काफ़ी फास्ट लगती है। और पंद्रह हज़ार में यार ये काफ़ी अच्छा स्पीड दे देती है यार। तो कहाँ एक मिलियन की हाकुचाओ ड्रैग और कहाँ पंद्रह हज़ार की bati एट सौ आठ सौ एक आर आर, या फिर आप नॉर्मल वर्जन भी ले सकते हो। अब इस बाइक की जो खास बात ये है ना कि भाई ये जो है काफ़ी गुड लुकिंग है। मुझे ये हाकुचाओ ड्रैग से तो मुझे ये बैटी जो है वो पसंद आती है दिखने में। और अगर आप इसको अपग्रेड करोगे तो ऑफकोर्स ये और भी जो है वो स्पीड में जाएगी। हाँ, हाकुचाओ ड्रैग या फिर आप बोलोगे कि शोटारो भी यहाँ पे आनी चाहिए थी, शोटारो भी काफ़ी फास्ट है, लेकिन शोटारो मुझे विजुअली जो है विजुअल विजुअल्स के अलावा और मुझे शोटारो कुछ नहीं लगती है।
बात करते हैं थर्ड नंबर की बाइक पे, और थर्ड नंबर पे मैंने रखा है नागासाकी बी एफ फोर हंड्रेड को। अब ये एक ऑफ रोड बाइक है और ये काफी अच्छी बाइक मुझे लगती है। बात करते हैं इसकी बाइंग की, तो आपको ये सदर्न सैन एंड्रेस पे $95,000 की मिल जाएगी। दो वेरिएंट पे आपको ये मिलेगी, और वो है वेरिएंट नहीं कह सकते हम इसको, इसको कलर या फिर लिवरी में मिल सकती है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यार इसको डिफॉल्ट ही ले ली। इस बाइक की खास बात यह है कि भाई आप इससे जंप कर जो है वो ऑफ रोडिंग कर सकते हो। पहाड़ वहाड़ पे आप इजीली इस बाइक से जो है वो स्टंट्स कर सकते हो। मैप में अगर आपको बोर हो रहा है तो ये बाइक ये बाय कर लो और भाई पहाड़ों की सैर करने निकल जाओ। आपको जरा भी ये बाइक जो है वो डिसअपॉइंट नहीं करने वाली है। प्लस आपको जो है ऑफ रोडिंग में इतना अच्छा स्पीड देगी ये कि आप भी खुद हैरान रह जाओगे। आप इसको जरूर अपग्रेड करना, इस बाइक को अपने कलेक्शन में जरूर रखना, क्योंकि ये one of the best bikes है और इसको चलाते वक्त ना आपको काफी मजा आने वाला है। तो बी एफ फोर हंड्रेड को मैंने रखा है थर्ड नंबर की पोजीशन पर। अब सेकंड नंबर की पोजीशन पे आती है पेगेसी ऑप्रेसर मार्क वन। वॉस्टॉक पे आपको ये 3.5 मिलियन की जो है वो ये बाइक मिलने वाली है। One of the most least buyed bikes में इसका नाम आता है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि यार ये बाइक जो है वो ऑप्रेसर तो है, बट ये हवा में नहीं उड़ती जैसे ऑप्रेसर मार्क टू उड़ता है। ये आपको बाइक रोड पे चलानी पड़ती है और इसमें बूस्ट भी है, इसमें आप हवर कर सकते हैं, ग्लाइड कर सकते हैं। हवर, मैंने हवर बोला, सॉरी, आप इसमें ग्लाइड कर सकते हो। अब यही बात जो है वो बंदों को आ, पसंद नहीं आती है इस बाइक के बारे में, क्योंकि यार आ, बहुत सारे लोग ऐसे मैंने देखे जिनको ऑप्रेसर मार्क वन चलाना ही नहीं आता है और वो बार बार इस बाइक से गिरते हैं, गिर के मर जाते हैं और फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और ये बाइक कभी चलाते ही नहीं है। आ, और मैंने ऐसे भी बंदे देखे कि भाई उनको पता भी नहीं है कि ऑप्रेसर मार्क वन करके एक कोई बाइक भी है। तो ये बाइक जो है one of the best bikes मुझे लगती है, क्योंकि यार इसमें जो है आपको बूस्ट मिलेगा, आप इसमें जो है वो ग्लाइड कर सकते हो। आ, ये one of the fastest bikes है। जो भी अभी बाइक्स मैंने जो भी आ, बताए पिछले वाले बाइक्स, उन सबसे ये मुझे फास्ट लगती है और ये एक्चुअली में फास्ट है भी। तो ऑप्रेसर मार्क वन को मैंने रखा है नंबर टू के स्पॉट पे। और अगर आपने ये बाइक अभी तक नहीं ली है तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा कि आप इस बाइक को ले ले यार, आपको बहुत मजा आएगा इसको चलाने वक्त। हाँ, थोड़ा सा हार्ड लगेगा अगर आप आ, ने कभी इस बाइक को चलाया नहीं है, अगर आप फर्स्ट टाइम चला रहे हो तो थोड़ा सा हार्ड आपको लग सकता है इसको मनूवर करने में, इसको कंट्रोल करने में, तो वो आप जो है वो एक्सपीरियंस के साथ सीख जाओगे। और इसमें यार मिसाइल्स भी आती है, आपको बस इसको अपग्रेड करना पड़ेगा। आ, तो इसको मैंने रखा है सेकंड नंबर की पोजीशन पर। बात करते हैं फर्स्ट नंबर की बाइक पे, और ये है एक अरीना वाली बाइक जिसका नाम है गार्गोइल। अब इसका नाम जो है वो चेंज हो जाएगा एक बार आपने जो है इसको बाय कर लिया, गार्गोइल या फिर आप इसको डेथ बाइक भी कह सकते हो। ये one of the fastest bike है इन GTA Online. पूरे कोई भी बाइक इसको बीट नहीं कर सकती है, ये ऑपरेसर मार्क टू भी नहीं इसको बीट कर सकता है। सो ये one of the fastest bike है जीटीए ऑनलाइन में आज की डेट में। आ, आप इसको गार्गोइल या फिर आप इसको जो है वो डेथ बाइक कह सकते हो। अब इसको बाय करने का तरीका जरा सा अलग है। आपके पास पहले अरीना होना चाहिए, ठीक है, अरीना वॉर्स का जो वो कोलोसम है वो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद जो है आपके पास जो है अरीना वॉर्स में जो है वो आपके पास मैकेनिक होना चाहिए, आपके पास व्हीकल वर्कशॉप होना चाहिए। एक बार आपके पास ये दो चीज आ गई तो आपको बस अरीना वॉर्स के इसमें जाना है, लैपटॉप पे जाना है और इस गार्गोइल को जो है वो खरीद लेना है। एक बार आपने जो है वो बेस गार्गोइल जो खरीद लिया है, उसके बाद आपका अब यहाँ पे व्हीकल वर्कशॉप जो आपने डलवाया था अरीना वॉर्स में वो यहाँ पे काम में आने वाला है। एक बार आपकी जो है वो बेस गार्गोइल बाइक जो है वो डिलीवर हो जाती है आपके किसी भी गैराज में, तो आपको जो है उसको अरीना वॉर्स के व्हीकल वर्कशॉप में ले आना है और यहाँ पे जो है वो आपको ऑप्शन मिलेगा इसको अपग्रेड करने का। अब यहाँ पे आपके काफी ज्यादा पैसे जाने वाले हैं क्योंकि यार आपको इस बाइक को यहाँ पे अपग्रेड करना होगा base gargoyle to death bike. तो यहाँ पे जो है आपको 1.2 मिलियन जो है, ऑलमोस्ट 1.3 जो है वो आपको इसको अपग्रेड करने में जाएंगे। और मैं 100% गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि किसी ने भी अरीना वॉर्स इतने सारे रेसेस नहीं खेले होंगे, तो आपका जो है वो सारा जो इसका जो कस्टमाइजेशन है वो लॉक्ड होगा। लेकिन आपके पास अगर पैसा पड़ा है तो आप जो है उसको पैसे से भी बाय कर सकते हो, कोई आपको ज़रूरत नहीं है कि आप जाके अरीना वॉर्स के जो है वो रेसेस करे, फिर एक एक वन बाय वन इनको अनलॉक करे। तो आप सीधा जो है वो जो लॉक्ड आइटम्स है वो आप पैसे से भी परचेस कर सकते हो। तो ये इस गाड़ी में जो है वो आप बहुत सारी कस्टमाइजेशंस आती है, इसमें ब्लेड्स लगाना, सामने वाले ब्लेड्स लगाना, स्पाइक्स लगाना, तो ये एक एकदम डेडली बाइक जैसे आपको दिखेगी। और इसमें बूस्ट जो है वो आपको मिलेगा। और इसका एक प्लस पॉइंट ये है कि इसमें जो है वो आपको बूस्ट तो मिलना ही है, प्लस इसमें जंप भी मिलेगा। जैसे कि स्क्रैमजेट जो है वो जंप करता है, वैसे ही ये जो बाइक है वो जंप करती है। तो यहाँ पे मैं इसको जो है वो एयरपोर्ट पे टेस्टिंग के लिए लेके आया था और ये जो बाइक है ना वो बूस्ट के साथ अगर आप इसको चलाओगे ना तो ये काफ़ी फास्ट चलती है। तो यहाँ पे ई से इसका जो है वो जंप करेगी ये ई अगर आप प्रेस करोगे कीबोर्ड पे, एक बार आपने इसको ले लिया तो आप इसके जो कंट्रोल्स है वो सीख जाओगे। तो ये जो बाइक है one of the fastest bikes सच्ची में जीटीए ऑनलाइन में है। और भाई अगर आपने इस बाइक को नहीं लिया तो यार बाइक ये ले लो। इसमें आपको जो है वो आ, या मैं ये बताना भूल गया, इसमें आपको जो है वो मिनी गन्स मिलेंगी फ्रंट माउंटेड, तो आप इसको भी चला सकते हो। लेकिन यार ये किसी काम की नहीं है, इसको आपको बहुत अच्छे से एम करना होगा और जहाँ तक बाइक चलाते चलाते अगर आपको किसी को मारना है तो ये थोड़ा सा मुश्किल है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी गाइज, और अगर आपके कुछ भी सजेशंस होंगे इन बाइक्स को लेके या फिर मेरे से कुछ मिस हो गया होगा तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो और मैं आपकी कमेंट पढ़ के आपको जरूर रिप्लाई दूंगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबा देना, ताकि यार आपको ऐसे ही जो वीडियोस आएंगे इन फ्यूचर उसकी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। DISCORD का लिंक मैंने नीचे दिया है डिस्क्रिप्शन में, अगर आपने DISCORD अभी तक ज्वाइन नहीं किया, हमारे 700 प्लस मेंबर्स हो गए हैं वहां पर, आप DISCORD जरूर आइए, वहां पे आप देखिए बहुत सारे जो है बंदे वहां पर होते हैं। मिलते हैं गाइज आपसे अगली वीडियो में।